हेलो दोस्तों, नए वीडियो में आपका प्यार भरा नमस्कार। चैनल के कम्युनिटी पेज में हमने एक पोल किया था कि कौन सा मल्टी कैप म्यूचुअल फंड पर हम अगला review करें और सबसे ज्यादा वोट मिले Parag Parikh long term equity mutual fund. तो आज हम इस फंड के बारे में हम आपको बताएंगे और इसका हम लेटेस्ट review करने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले बड़ी अपडेट देखिए, Parag Parikh long term equity mutual fund multi cap category का फंड है। अब ये जल्दी ही ये फंड फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में परिवर्तित हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। इसमें कोई भी पोर्टफोलियो में चेंज और इन्वेस्टमेंट प्रोसेस में चेंज नहीं होने वाला है। अब ये मल्टी कैप फ्लेक्सी कैप में क्या है ये समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, कुछ महीने पहले सेबी ने कहा कि मल्टी कैप म्यूचुअल फंड को पच्चीस परसेंट कॉर्पस जो है लार्ज कैप में, पच्चीस परसेंट मिड कैप में और पच्चीस परसेंट स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करना चाहिए। ये सेबी ने कुछ दिन पहले कहा। अब देखिए, आप अगर देखें बहुत सारे जो मल्टी कैप म्यूचुअल फंड है वो बहुत हद तक लार्ज कैप फोकस्ड है, मतलब लार्ज कैप साठ, सत्तर, अस्सी परसेंट तक लार्ज कैप फंड है। तो बहुत स्वाभाविक है कि वो फंड पच्चीस परसेंट तक जाए, इतना उनके लिए आसान नहीं है। और जो स्मॉल कैप फंड है वहां पर बहुत बड़ी खरीदारी करे तो वो अपॉर्चुनिटी की तलाश भी उनको रहती है, तो वो भी इतने कम समय में पॉसिबल नहीं है। तो सेबी ने क्या किया कि मल्टी कैप तो है ही, लेकिन एक फ्लेक्सी कैप कैटेगरी भी उन्होंने ओपन कर दी और ये बिल्कुल ही जो मल्टी कैप जो है उसकी डेफिनेशन जैसा, यानी पहले जो मल्टी कैप का जो डेफिनेशन था वो अब फ्लेक्सी कैप का डेफिनेशन हो गया है। और अब मल्टी कैप जो म्यूचुअल फंड है उनका डेफिनेशन हो गया है पच्चीस पच्चीस पच्चीस, लार्ज मिड और स्मॉल कैप। तो ये चीज को आप ध्यान में रखें। तो ये आप दूसरे भी जो म्यूचुअल फंड है भविष्य में आप देखेंगे कि ये सब चेंजेस आपको देखने मिलेंगे। बहुत सारे जो मल्टी कैप कैटेगरी के फंड है वहां पर आप हो सकता है फ्लेक्सी कैप या दूसरी कैटेगरी में आप चेंज होते हुए आप देख सकते हैं। अब Parag Parikh long term equity mutual fund, इस फंड के बारे में हम चर्चा करेंगे। इसकी लेटेस्ट एन ए वी हम आपको बताने वाले हैं, इसका परफॉर्मेंस बताएंगे, इसका परफॉर्मेंस के साथ साथ रिस्क का जो क्राइटेरिया है, कैटेगरी है, वो भी हम आपको बताएंगे, पोर्टफोलियो के बारे में बताने वाले हैं और वर्डिक्ट की ये किन इन्वेस्टर्स के लिए ये फंड सही रहेगा। तो फंड आज की तारीख में पांच हजार सात सौ सत्तावन करोड़, मतलब पाँच हजार सात सौ साठ करोड़ के पास एसेट मैनेज करता है, मतलब इतने पैसे फंड आज मैनेज कर रहा है, जो कि बहुत बड़ी अमाउंट है। और फंड बीट करने की कोशिश कर रहा है निफ्टी पाँच सौ टी आर आई को, जो कि बहुत ही ऐसा बेंचमार्क है जिसको बीट करना मुश्किल है यहाँ पर, क्योंकि मिड कैप के भी स्टॉक्स है, स्मॉल कैप के भी स्टॉक्स है, तो वो इसका बेंचमार्क है। तो इसने इसको बीट किया है कि नहीं, हम थोड़ी देर में आपको बताने वाले हैं कैसा है। लॉन्ग टर्म पर ही इनका फोकस है और ये इसीलिए है, देखिए लॉन्ग टर्म सब बोलते हैं लेकिन फंड इसीलिए लॉन्ग टर्म पर कर रहा है फोकस। तो देखिए एग्जिट लोड, देखिए अगर आप एक साल पहले अगर आप इसमें से एग्जिट होते हैं तो टू परसेंट का एग्जिट लोड मिलेगा, और अगर आप एक साल के बाद मतलब एक साल और दो साल के बीच में आप यहाँ एग्जिट होते हैं तो वन परसेंट का यहाँ पर एग्जिट लोड रहेगा। तो फंड खुद चाहता है कि आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेड रहे। मिस्टर राजीव ठक्कर इसके फंड मैनेजर है, बहुत ही रेस्पेक्टेड नाम है, उनके बहुत सारे यूट्यूब में भी आपको वीडियोस मिलेंगे और मेरा पूरा दावा है आपको बहुत सारी लर्निंग मिलेगी अगर आप उनके वीडियोस देखते हैं। तो अट्ठारह साल का उनका एक्सपीरियंस है और Parag Parikh long term equity fund, यहाँ तक कि फॉरेन इक्विटी मतलब फॉरेन के भी फंड्स है, सॉरी स्टॉक्स है, वहां पर भी ये इन्वेस्ट करता है। तो कुछ स्टॉक्स के बारे में भी हम आपको बताएंगे। फंड के बारे में हम बता दें, देखिए फंड का कोई भी डिविडेंड प्लान नहीं है। फंड के सिर्फ दो ही प्लान है, regular plan, direct plan. Direct plan की जो एन ए वी है फोर्टीन दिसंबर जो लेटेस्ट है thirty six point one one, regular plan की थोड़ी सी कम है थर्टी फोर पॉइंट फोर सिक्स की उसकी एन ए वी। अब ये है फंड का रिटर्न और फंड के रिटर्न को हम कंपेयर कर रहे हैं निफ्टी पाँच सौ टी आर आई के साथ, निफ्टी फिफ्टी टी आर आई के साथ और सेंसेक्स के साथ। तो हम उसके साथ यहाँ पर कंपेयर कर रहे हैं। तो देखिए सिंस इंसेप्शन मतलब डे वन से जब से फंड शुरू हुआ है उसका रिटर्न है seventeen point six zero percent. Nifty five hundred जो कि बेंचमार्क है उसका जो आप रिटर्न है थर्टीन परसेंट तक आप देख सकते हैं। तो आराम से फंड ने फोर परसेंट से ज्यादा यानी साढ़े चार परसेंट इनफैक्ट उतने बड़े मार्जिन से अपने मेन बेंचमार्क को बीट किया हुआ है, फोर पॉइंट फाइव से भी ज्यादा। फिर देखिए आप यहाँ पर निफ्टी पाँच सौ, निफ्टी पाँच सौ में भी आप देख सकते हैं उनका भी रिटर्न है ट्वेल्व पॉइंट टू सिक्स और वहां पर भी फंड ने बीट किया है। फिर सेंसेक्स जो है उसका भी है ट्वेल्व पॉइंट नाइन जीरो। फिर अगले पिछले एक साल की बात करें मतलब नवंबर उन्नीस से लेकर नवंबर बीस की, आप देखिए नवंबर सत्ताईस दो हज़ार बीस की तो सत्ताईस परसेंट रिटर्न है और निफ्टी पाँच सौ का देखिए टेन पॉइंट थ्री नाइन। और ये एक बहुत बड़ा रीजन हो सकता है कि एक साल में इतना अच्छा रिटर्न फंड ने दिया है, बहुत सारे म्यूचुअल फंड स्ट्रगल कर रहे हैं। तो दो हज़ार बीस में जो पीपीएफएस का जो लॉन्ग टर्म इक्विटी फंड है इसका नाम बहुत हुआ है, ये एक रीजन हो सकता है। देखिए पिछले एक साल में निफ्टी का रिटर्न एट पॉइंट सेवन फोर, यहाँ पर बीएसई का रिटर्न है नाइन पॉइंट फाइव फोर और फंड है twenty seven point three four percent up. तो ये एक रीजन हो सकता है कि इन्वेस्टर्स के क्यों अभी नॉलेज में ये फंड बहुत आ रहा है। थर्टीन पॉइंट नाइन फाइव है अगर आप तीन साल का देखें, और यहाँ पर भी आप देखिए बीट किया है अपने जो भी बेंचमार्क्स है। और पांच साल में देखिए थर्टीन पॉइंट नाइन सेवन, और यहाँ पर भी ऐसा लग रहा है उन्होंने अपने बेंचमार्क को बीट किया है। तो जो भी अगर आप रिटर्न देखें तो बहुत ही अच्छा रिटर्न दिया है। अब रिस्क की कैटेगरी, ये तीन साल का रिस्क पैरामीटर है, मॉर्निंग स्टार का डेटा है। तो ये है, देखिए शार्पे रेशियो सबसे पहली चीज है, ये ज्यादा होना चाहिए। तो इंडेक्स और कैटेगरी का आप देखिए zero point one six, zero point zero nine है और फंड का जीरो पॉइंट फोर नाइन है, ज्यादा है, बहुत अच्छा। स्टैंडर्ड डेविएशन कम होना चाहिए, ये देखिए ये बाईस है, ये बाईस पॉइंट फाइव थ्री है, फंड का eighteen point nine five nine one है, बहुत अच्छा। अब इंडेक्स सौ पॉइंट ऊपर जाता है तो कैटेगरी नब्बे पॉइंट ऊपर जाती है, तो और जो फंड है मतलब वो अठहत्तर पॉइंट ऊपर जाता है, ठीक है। लेकिन डाउनसाइड में देखिए सौ पॉइंट मार्केट नीचे जाती है तो फंड जो है सिर्फ छियालीस पॉइंट नीचे जाती है, मतलब आपका जो डाउनसाइड का प्रोटेक्शन है बहुत बड़ा करता है। मतलब मार्केट जब नीचे जा रही है तो जो इसके स्टॉक्स है, जो फंड है वो नीचे नहीं जा रहा है, जो कि अपने में बहुत ही पॉजिटिव चीज है। अब पोर्टफोलियो में स्टॉक्स के बारे में बता देते हैं। देखिए टोटल इंडियन स्टॉक्स तेईस है। अब तेईस में दो स्टॉक आर्बिट्राज पोजीशन में है। आर्बिट्राज पोजीशन में उन्होंने इन्फोसिस और टाटा मोटर्स को बिल्कुल नवंबर महीने में लिया हुआ है। और ओवरसीज के जो मतलब बाहर की जो स्टॉक्स है वो पांच है। और टॉप दस होल्डिंग जो है, आप देखिए तेईस प्लस पांच अट्ठाईस होल्डिंग आप ऐसे गिन सकते हैं। जो टॉप की दस होल्डिंग है जो हम आपको थोड़ी देर में दिखाने वाला हूं वो साठ परसेंट पोर्टफोलियो का हिस्सा है। ये जो आप दस स्टॉक आप देख पा रहे हैं ये इंडियन नेम है, लेकिन जैसे कि हमने आपको बताया था P P F S long term fund जो है इन्वेस्ट करता है ग्लोबल सिक्योरिटीज में भी। तो जैसे सबसे ज्यादा अगर आप देखें परसेंटेज ऑफ एसेट तो उस हिसाब से अल्फाबेट का है यानी गूगल। उसके बाद अगर आप देखें ग्लोबल की बात करता हूं, अमेजन में भी उन्होंने बाइंग की हुई है। उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट में भी उन्होंने बाइंग की हुई है, फेसबुक में भी उन्होंने बाइंग की हुई है। तो ये सब कुछ ग्लोबल नेम्स है जहां पर उनका इन्वेस्टमेंट है। अब जो इंडियन नेम है वो आपके सामने है, I T C जो सबसे ज्यादा अगर इंडियन में अगर आप देखें तो I T C है। और ओवरऑल आप देखें तो गूगल जो है अल्फाबेट, उसका क्लास सी जो शेयर्स है वो है। फिर है परसिस्टेंट, फिर है बजाज होल्डिंग, फिर है India energy exchange platform company है ये, फिर है हीरो मोटोकॉर्प, फिर है एम्फासिस I T की कंपनी, मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज ये भी एक प्लेटफॉर्म जैसा ही है, और H D F C bank, Axis bank दोनों बैंक्स हैं, रेस्पेक्टेबल प्राइवेट बैंक्स हैं, और बालकृष्णा इंडस्ट्रीज। तो ये दस इंडियन नेम है आप जो देख सकते हैं, आप जो अपनी जो स्क्रीन के सामने आप देख रहे हैं दोस्तों।
अंत में फंड ने अपने बेंचमार्क को बीट किया है एक साल, तीन साल, पांच साल, और जब से इस फंड की शुरुआत हुई है इसके जो बेंचमार्क है, जो एन एस ई पाँच सौ है और यहाँ तक कि एडिशनल बेंचमार्क जो एन एस ई पचास है या बी एस ई है, उस सबको इसने बीट किया है, जो कि पॉजिटिव है। और राजीव ठक्कर साहब ने बीट तो किया है और रिस्क को भी मैनेज किया है। जो रिस्क के हमने कुछ क्राइटेरिया देखे यहाँ पर, वहां पर से भी देख के लग रहा है कि फंड ने रिस्क के भी रिस्क को भी अच्छे से यहाँ पर मैनेज किया है। एक और जो पॉजिटिव चीज है, देखिए हमारी आज की लाइफ में बहुत हद तक गूगल, फेसबुक और अमेजन का एक बहुत हद तक हम देख सकते हैं हमारे लाइफस्टाइल का एक हिस्सा बन चुकी है। लेकिन ये सब कंपनियां लिस्टेड है यू एस में, तो आप डायरेक्टली नहीं तो इनडायरेक्टली इस फंड के थ्रू में इन सब कंपनियों में भी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं। लेकिन ये एक पॉजिटिव तो है, लेकिन आज यू एस की मार्केट भी ऑल टाइम हाई के आसपास है और ये सब जो स्टॉक्स हैं आप भी देख रहे हैं कि अच्छा खासे बढ़ चुके हैं। तो अब ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए ही ये सब चीज ध्यान में रखने की बात है। अब देखिए यू एस मार्केट में कल करेक्शन होता है तो एन ए वी में भी फर्क पड़ेगा। आज जो एन ए वी है इसकी ऑल टाइम हाई के पास में है, तो जो फंड खुद चाहता है, खुद वो कहते हैं कि आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कीजिए। देखिए दो परसेंट का उनका एग्जिट लोड है, इसका मतलब कि आप चार महीने छह महीने में आप एग्जिट कर जाएं तो वो फंड भी नहीं चाहता और वो सही भी नहीं है। एक साल के बाद बहुत सारे फंड जो है एग्जिट लोड नहीं लेते, लेकिन ये फंड वन परसेंट का एग्जिट लोड लेता है। तो आपको अगर यहाँ इन्वेस्ट करना है तो कम से कम पांच से सात साल का अपना एक थिंकिंग रखनी चाहिए और सबसे इंपॉर्टेंट चीज अपना एसेट एलोकेशन रखना है। एसेट एलोकेशन मतलब समझ लीजिए आपके पास पचास लाख रुपए हैं और तो पचास लाख रुपए में से ऐसा नहीं है कि दस लाख रुपए आप एक ही स्टॉक में या फिर एक ही म्यूचुअल फंड में रख दें, नहीं, ऐसा नहीं। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लीजिए और उस हिसाब से एसेट एलोकेट कीजिए ताकि आपका जो डाइवर्सिफिकेशन भी हो और आपका जो रिस्क भी जो है वो भी एक तरीके से कम हो। क्योंकि इस फंड के जो रिस्क आप देख सकते हैं, क्योंकि इक्विटी है, इक्विटी मार्केट में कल कुछ करेक्शन आता है तो फंड को भी फर्क पड़ेगा। ग्लोबल मार्केट में भी करेक्शन आता है, स्पेशली यू एस मार्केट में फर्क आता है तो इस फंड को भी फर्क पड़ेगा। तो वो सब चीज को ध्यान में रखिए। तो फिलहाल फंड ने अच्छा रिटर्न दिया है, यू एस मार्केट अच्छी चली है और इनके स्टॉक्स ने भी अच्छा खासा परसिस्टेंट जैसे स्टॉक डबल हो गए हैं, तो आप देख सकते हैं कि अच्छा खासा रिटर्न है। बाकी अपना डिसीजन जरूर लीजिए दोस्तों, अपना व्यू जरूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा। आपने अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।